Question number four, explain how soil is formed. Soil का फॉर्मेशन कैसे होता है? इसके आंसर को लिखने से पहले हम उसे समझ लेते हैं कि soil का फॉर्मेशन कैसे होता है। समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें, इस प्रोसेस में weathering होती है, जिसमें सपोज ये एक बड़ा सा रॉक है, इस रॉक का फिजिकल चेंज तो होता ही है weathering में, साथ में केमिकल चेंज भी होता है। इसका जो साइज है या शेप है ये भी चेंज हो जाता है, यानी कि फिजिकल चेंज होता है, साथ में इसकी जो प्रॉपर्टीज है, इसका कैरेक्टर भी चेंज हो जाता है केमिकली। ठीक है, तो इसमें केमिकल चेंज भी होता है। कब होता है? In the process of weathering. और weathering किसके थ्रू होता है? या तो ये विंड से होता है, या फिर वाटर से होता है, या फिर क्लाइमेट से होता है। क्लाइमेट अगर हॉट है, कोल्ड है, और जैसा भी क्लाइमेट है, ह्यूमिड है, उसकी वजह से भी इसमें weathering की प्रोसेस होती है और इसमें चेंजेस होते हैं। आपको पता है एयर में बहुत सारे गैसेस भी होती हैं जो रेन वाटर के कांटेक्ट में आती हैं तो वो चेंज हो जाती हैं, वो एसिड भी बनाती हैं। तो सपोज अगर रेन हो रही है, रेन वाटर है, तो उससे भी क्या होगा, ये इस रॉक के ऊपर गिरेगा तो रिएक्शन होगा, जिसकी वजह से भी ये ब्रेक होता है छोटे पीसेस में। विंड बहुत तेज है तो भी ब्रेक होता है, अगर वहाँ का क्लाइमेट बहुत हॉट है तो भी क्या होगा, उससे रिएक्शन होगा, और अगर बहुत ज़्यादा कोल्ड है तो भी इस रॉक पे रिएक्शन होगा, जिसकी वजह से स्लोली स्लोली ग्रेजुअली बहुत ही साल लगते हैं। उसके बाद इसमें क्या होता है, धीरे धीरे ये चेंज होता है, रिएक्शंस होते रहते हैं और ये स्मॉल पार्ट में, छोटे छोटे पार्ट्स में ये ब्रेक हो जाता है। इसी प्रोसेस को बोलते हैं weathering, जिससे कि soil का फॉर्मेशन होता है। इसको समझने के बाद बहुत इजी हो जाएगा इसका आंसर। और ये किसकी वजह से होता है ये भी हमें इस क्वेश्चन के आंसर में लिखना है। Soil is formed by the process of weathering. Weathering is a process of physical breakdown and chemical decomposition of rocks and minerals at the surface of earth. ठीक है, अर्थ के सरफेस पे जितने भी रॉक्स हैं या मिनरल्स हैं उनमें weathering की प्रोसेस होती है। This physical and chemical decomposition can be done by wind, water and climate. As a result, large rock pieces are converted into smaller pieces and ultimately form the soil. Last में क्या बनाते हैं फिर? Soil को बनाते हैं।